असलाम लेकूम आज है हमारे पास exercise 9.5 उसका question number 11, 10 ता question दो थे वो हमने last lecture में कर लिये थे तो आज हम question number 11 करेंगे, dx को अगर हम अंदर कर दें multiply तो बन ज़ेगा ydx minus xy square dx plus इसी तरह इसे करते तो यह आ जाएगा xdy plus x square y square dy equal 0 अब हम ydx और plus xdy को एक अठा लिख लेंगे, dy को, minus अब इन दोनों को लिख लेंगे xy square dx plus x square y square dy equal किसके आ गया, 0 के, अब हम इसे को अगर हम divide कर दे, x square y square पर divide by x square y square तो यह हमार पस क्या बन जाएगा ydx plus xdy x square y square minus इसका y square cancel होगो, sorry y square cancel होगो, x cancel होगी, 1x रहेगा रहेगा यह बन जेगा dx over x plus इसका x square y square दोनों cancel होगे, हमार पस रहेगा dy d1 over x y, इसके पुर्ण रहेगा, 1 over x y की, यह हमने लिख लिख लिया, minus dx over x plus dy जो था, वह ऐसे लिख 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 लिया, equal 0 के, ठीक हो गया, अब हम इसे इसे इंटेग्रेट कर देंगे, इंटेग्रेट करने के पाँ यह हमार पस रहेगा 1 over x y, minus, यह रहेगा ln x, plus इसका रहेगा y, equal c constant रहेगा, ठीक हो गया, यह 1 over x y कैसे है, यह आप लोंको पहरे यह लिखी जा सकती है, x, plus y, square है तो do into 1 over x y की form में हम लिखती है, ठीक हो गया, उसी तरह x y की form में हमने इसे लिखती है, ठीक हो गया, यह जो हमने अभी किया है, इसमें छोटी सी mistake है, इसमें यहां पर बाहर minus b याता है, यहां minus b, यह इसकी mistake है, जब हम इसका derivative रहती से solve कर यहां पर start में minus आएगा, यहां पर start में minus आएगा, यहां पर हम इसे correct कर लेते हैं, बाहर minus भी चाहिए, तो हमने यहां पर minus लिख लिख लिख, ठीक हो गया, तो हमारा minus में स्वाँ आएगा, इसे हम पास question number 12 इसे हम M कहलेंगे, इसे हम N कहलेंगे, हम करेंगे partial m over partial y, य के र तो एक्स आजएगा पार्शल N और पार्शल X करेंगे 3 to the 6 X के रवाई क्यों ठीक हो गया माइनस यह 0 हो गया यह सुरी X है इसमें 2X आगया अब यह दोनों आपस में इक्वल नहीं है पार्शल M और पार्शल Y डस नोट इक्वल पार्शल N और पार्शल X तो यह ठीक हो गया तो इसके लिए हम क्या करेंगे पहले तो हम करेंगे पार्शल M और पार्शल Y माइनस पार्शल N और पार्शल X ओवर N यह हमारे पास आया था 12 X के Y क्यूब प्लस 2X माइनस यह हमारे पास आया है 6 X Studios Y क्यूब प्लस 2X हमने लिखने एन एन हमारे पास यह यह वैलू है 2 X क्यूब 4 X स्क्याक्शल X स्क्याक्शल Y क्यूब 51 क्योच व्रेड को मानँस करेंगे तो हमारे पास आजिएगा 6 x square y cube यह हमार पर सुज़ेगा 4 x और इन दोर में से x square, लेले तो हमार पास रहे जाएगा 2 x y minus 1 इन दोर में से 2 x, लेले तो फिर भी यह cutting नहीं होती, मत्लि भी does not equal q of x रहे है, ठीक हो गया, अब हम दूसरे विला, इसमें यूस करेंगे method partial, sorry, n, partial m पर लेके था, partial n over partial x minus partial m over partial y over m यह हमार पास है, 6 x square y cube minus 2 x, यह value हमार पास जो है, वो है minus 12 x square y cube plus था, तो minus करेंगे 2 x over m हमार पास है, 3 x square y 4 plus 2 x y ठीक हो गया, यह हमार पास आजएगा minus 6 x square y cube, यह हमार पास 4 x इन दोन में से मार पास x y common आ रहे है, common लेने के पास यहां रहे है 3 x y cube 3 x y cube और यहां रह रहे हैं मार पास 2 इन दोन में से minus 2 x common ले ले ले, 2 है, minus 2 x common ले ले, तो हमार पास रहे जएगा 3 x y cube, minus 2 2 होता है, 2 x common आ गया था, minus 2 common है तो इसलिए sign change हो गया, x y, 3 x y, y cube 2, यह से cancel out हो गया, x x cancel हो गया, minus 2 over y, यहां गया equal q of y के, एकी variable y इसमें मजूद है, ठीक हो गया, अब क्या करेंगे, integrating factor निकालेंगे, e की power में लिखेंगे, 2 over minus 2 over y dy, तो यह बन जागा, e की power minus 2 ln y, तो इसकी power में आ जागा, e की power ln y की power minus 2, ln e1 आ गया, y की power minus 2, तो इसे लिखेंगे 1 over y square, तो इसे multiply कर देंगे, equation 1 मतलब सवाल से, multiply by 1 over y square equation 1, तो यह 1 over y square से, जब हो multiply करेंगे, तो हमारे पास equation बन जागे, 2 x square y square, sorry 3, x square y square, plus 2 x over y dx, plus 2 x cube y minus x square over y square dy equal 0, यह हमारे पास equation बन गई, अब यह हमारे पास equation बन जागे, यह हमारे पास exact equation है, ठीक होगे, यह करने के बाद जब हमारे multiply कर लिखेंगे, तो हमारे पास equation बन जागे, यह exact equation बन जाती है, इसे हम कहेंगे, partial f over partial x, इसे कहेंगे, partial f over partial y, ठीक हो गया, 3 x square y square plus 2 x over y, partial f over partial x कहेंगे, हम 3 x square y square plus 2 x over y, plus 2 x over y, और partial f over partial y हम किसे कहेंगे, 2 x cube y minus x square over y square, दोने में से जिसको मरजी solve कर लें, तो हम इसको कर लेते, integrate with respect to x होजएगा, integrate करेंगे, तो यह हमारे पस आजएगा, f into x, y, with respect to x integrate हो रहा है, तो x की power increase होगी, 3 x की power 3, y square over 3, plus, यह ln y बन जएगा, 2 x ln y, यह हमारे पस आजएगा, plus, g of x square square से कहेंगे, तो y रिखेंगे, 3 से 3 cancel होगी है, अब हमारे पस आजएगा, x cube, y square, plus 2 x ln y, plus, g of y, इस equation 2 कहती है, ठीक होगी है, अब डिफ्रेंशियेट करेंगे, partially, partially differentiate with respect to y, ठीक होगी है, तो यह हमारे पस तुन जएगा, partial f over partial y, तो यह हमारे पस आजएगा, 2 x cube y, y के respect से करेंगे, 2 x ऐसे आजएगा, इसका आजएगा, 1 over, mistake होगी है, यहां पर, यह हम ने integrate किया था, तो यह तो x किया था, तो यह तो x किया था था, यह तो x किया था, 2y, 2 x square over 2y, यह नहीं आना था, 2 से 2 cancel हो जएगा, x square over y रह जएगा, यह L and y नहीं आना था, यह mistake होगी थी, ठीक होगी है, अब x square over y है, इसे हमने partial differentiate करना है, x square थो वैसे आ गया, यह y को जब करेंगे था हमार पास आजएगा, minus 1 over y square, चीक होगी है, plus g prime y, partial f over partial y की value हम पुट करेंगे, वह हमार पास है, 2 x cube y minus x square over y square, 2 x cube y plus minus minus x square over y square, plus g prime y, यह दोनों cancel होगे, 0 equal g prime y integrate करेंगे, तो 0 की integration 0 जाती है, ठीक होगी है, अब इसे put कर देंगे, equation 2, तो हमार पास आजएगा, x cube y square, यह equation 2 थी, इसमें g की जगाप उट कर देंगे, plus x square over y, plus 0, 0 लिखने की ज़रुवरती है, चीक होगी है, यह भी solve होगी है, अब हम आगे करतें, question number 30, अब हमार पास question number 30, इसे पहले और रेंज कर लेते हैं, इसे उदर ले जाते हैं, x को इदर लियाते हैं, y minus x, यह y dy over dx, यह x plus का इदरा के minus को होगे, यह minus का इदरा के plus को होजएगा, x dy over dx, दोन में से dy over dx को मना आजएगा, तो बच्चे का y plus x, dy dx, y minus x, यह दरा के multiply होजएगा, y minus x, dx, equal y plus x, dy, ठीक होगे, यह arrange कर देते हैं, इसे भी सिर्फ ले आते माइनस करतेंगे, बच्चे का d, dx में आजएगा, y minus x, minus dy में आजएगा, y plus x, equal 0, ठीक होगे, यह हमारे पास m है, यह हमारे पास n है, तो हम करेंगे, partial m over partial y, तो इसका y कर स्पेक्ट से करेंगे, 1 आजएगा, इसका करेंगे, partial n over partial x, तो इसका आजएगा, minus 1, दोनों equal नहीं है, partial m over partial y does not equal partial n over partial x तो exact नहीं है अब इसके लिए क्या करेंगे हम first में करेंगे partial m over partial y minus partial n over partial x over n यह हमारे पास है 1 minus यह भी 1 है तो plus 1 हो जाएगा over n हमारे पास है minus y plus x does not equal q of x क्योंकि xy तो नहीं मजूद है इसी तरह second वाला करेंगे partial n over partial x minus partial m over partial y over m ठीक हो गया यह हमारे पास minus 1 minus 1 m हमारे पास क्या है y minus 1 यह भी does not equal q of y आकिया ठीक हो गया अब third वाला करेंगे थर्ड वाले में क्या करते होते हैं हम इसे पहले लिखेंगे x m plus y n ठीक हो गया plus वाला हम कर लेते पहले इस तरह देखें हम देखें थे यह तो चले फॉर्ट वाला पहले कर लेते बाद में third वाला करके लेखेंगे minus x m plus y n does not equal 0 आना चाहिए x हम ने लिखा m हमारे पास क्या है y minus x plus y लिखा n हमारे पास क्या है minus y minus x यह बंजागा x y minus x k minus y sk minus x y ठीक होगे? यह minus x y plus y cancel होगे यह आगे minus x k plus y sk does not equal 0 ठीक होगे? does not equal 0 होगे तो अब हम इसे क्या करेंगे? multiply करेंगे equation 1 को equation 1 इसे क्या दे? multiply by 1 over minus उपर लिख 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 x square plus y square equation 1 ठीक होगे? यह हमारे पास बंजागा minus y minus x over x square plus y square dx यह हमारे पास बंजागा plus y plus x over x square plus y square dy equal 0 ठीक होगे? अब हमारे पास यह equation बंजागा है जब हमने इसे integrating factor के साथ multiply किए हमारे पास रिख लिख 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 लिखका है ठीक होगी, इसे हमने multiply कर दिया है, अब हमारे पास होगा partial f over partial x, यह value होगी, इस माइनस वे से sine chain कर लिख देते हैं, x minus y over x square plus y square, ठीक होगी, उसी तरह partial f over partial y, जो होगा हमारे पास होगा, x plus y over x square plus y square, ठीक होगी, दोनों में से जिसको मर्जी हम लोग solve कर सकते हैं, अगर हम इस side को solve करें, ठीक है, अगर हम इस side को solve करें, तो हमारे पास ही क्या बनेगा, इसे पहले लदा-लदा कर लेते हैं, partial f over partial y, x over x square plus y square plus y over x square plus y square, ठीक होगी, integrate with respect to y होगा, integrate, नीचे लेकर derivative उपर होना चाहिए, x square mu is as constant use हो और तो, y square, y square plus y square plus y square, X की फोर्म हमार पास बन रही है का inverse यह निकिए यह बन रहा है इसके लिखे tan inverse Y over X लिखते हैंगे tan inverse Y over X फोर्म हमार पास बन रही है हमार पास प्लस इसे अगर हम 2 से multiply और divide कर दे 2 से multiply भी हो गया और divide भी कर दिया तो इसका derivative पर 2y मजूद है तो LN की form में लिखते हैंगे 1 over 2 LN x के है प्लस y के है प्लस g of x आ गया ठीक हो गया अब partial जो फ्रेंशिट कर देंगे with respect to x यह बन जेगा partial F over partial x with respect to x 10 inverse y over x जब हम करेंगे तो हमार पास की उसकी form आएगा हमार पास x square over x square plus y square y over x square ठीक हो गया प्लस इसको जब करेंगे तो 1 over 2 ऐसे आगे प्लस आगे अगे value लिखते है वह हमार पास क्या है x square plus y square low के अगे value अगे अगे फिर उसके बाद यह करते है low के अगे value को derivative with respect to x करेंगे तो यह इसका क्या जेगा 2x 2 से 2 cancel होगा यह बन जेगा हमार पास g prime at x यह कैसे आगे था हम जब 10 inverse लेते हैं तो 1 over 1 plus इस angle का square angle का square y square और x square अगे अगे जब LC में लेगे तो x square plus y square over x square है तो उसे हम उपर लेगे ठीक हो गया उसके बाद क्यात है d over dx x angle का derivative with respect to x ले रहे हैं तो y हमार पास तो as it is आगया x का derivative नेगे तो हमार पास आजेगा minus 1 over x square ठीक हो गया यह x square से x square cancel हो गया हमार पास आगया y over x square plus y square यह हमार पास आगया plus x over x square plus y square ठीक हो गया इसके साथ minus भी था equal partial f over partial x हमार पास क्या था x minus y over x square plus y square x over x square plus y square minus y इसे जब LCM लेने तो यह minus वला यह plus वला यह cancel हो जाएगा ठीक हो गया तो 0 equal g prime x integrate करेंगे तो आज जागा 0 equal g of x ठीक हो गया यह equation 2 थी जिसमे g of x था इसमें put कर देंग g of x की जगा 0 put in equation 2 तो यह हमार पास आजागा 10 inverse y over x plus 1 over 2 ln x square plus y square और g of x की जगा 0 को लिखने की जूरत इन equal ठीक हो गया यह हमारा solve हो गया question number 13 भी अब हम करते है question number 14 अब हमार पास question number 14 है यह dx उदर जाके multiply हो जाएगा तो यह आ जाएगा dy equal e की power 2x plus y minus 1 dx ठीक हो गया इसे उदर ले जाके minus कर देंगे e की power 2x plus y minus 1 dx minus dy equal 0 यह m है यह n है partial m over partial y करेंगे तो यह हमारे पास आजएगा 1 अब partial n over partial x करेंगे तो यह हमारे पास आजएगा minus 0 आएगा sorry फिक हो गया अब यह नो दोलों हमारे पास मुख्लिफ आ गये partial m over partial y does not equal partial n over partial x तो अब हम क्या करेंगे इसे partial m over partial y minus partial n over partial x over n ठीक हो गया partial m over partial y जो हमारे पास आजए 1 माइनस यह 0 आगया n हमारे पास क्या है 1 minus 1 तो यह हमारे पास क्या आजएगा minus 1 जो equal है q of x के ठीक हो गया integrating factor के लिए क्या करेंगे minus dx x तो यह क्या आजएगा e की पावर minus x ठीक हो गया multiply equation 1 multiply by e की पावर minus x both side equation 1 हमने यह बना दी ठीक हो गया e की पावर minus x से multiply करेंगे तो यह रह जएगा e की पावर x plus y over e की पावर x minus 1 over e की पावर x minus x ही नहीं तो denominator में लिखती है dx minus 1 over e की पावर x dy equal 0 अब हमार पास यह n है और यह m है तो हम दोनों में से जिसको मर्जी सोल कर सकते हैं पहले ले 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 partial f लिख ले x हमार पास आगे e की पावर x plus y e की पावर x minus 1 over e की पावर x partial f over partial y y हमार पास क्या है minus 1 over e की पावर x यह पिर ऐसे भी लिख सकते हो minus e की पावर minus x इसी ही solve कर लेते हैं integrate with respect to y कर लेते हैं तो यह हमार पास बन जएगा f of x, y minus e की पावर minus x y plus g of x अब partial differentiate करेंगे with respect to x करेंगे तो यह बन जएगा partial f over partial x with respect to x करेंगे करेंगे y over e k power x plus g prime at x यह से cancel हमार पस रहेंगे e k power x minus 1 over e k power x equal g prime at x अब integrate करेंगे e k power x के integration e k power x जब इसे उपर लें e k power minus x बन जाएगी तो उसकी जब integration करेंगे minus e k power minus x रहेगी जो इस minus को plus कर देगी e k power minus x g of x इसे put कर देंगे equation 2 में put in equation 2 तो यह हमार पस बन जाएगा y over e k power x minus में था plus e k power x plus e k power minus x equal c ठीक होगी यह हमार पस बन गया अब हम अगला कोस्न करतें अब यह हमार पास question number 15 है इसे अगर हम इससे multiply करें यह बन जाएगा y square dx plus x y dx minus x square dy equal 0 बन गया ठीक होगी अब हमने मुख्तलिफ लेने एक तो यह dy वाला ले लेंगी एक यह ले लेतें दोनों में से मार पास x common भी आ रहा है x अगर हम यह वैसी लिखा रहा है यह y square dx ठीक होगी प्लस x comma ले ले तो यह बन जेगा y dx minus x dy equal 0 अब इसे y square पर अगर हम डिवाइड कर दें तो यह हमार पास बन जेगा dx plus x y dx minus x dy over y square equal 0 अब यह जो इतना है हमारे पास इतना है हमारे पास यह बन रहा है हमारे पास x over y की form में dx over y की form में लेकिन उसमें यह x इंचाहिए तो हम x रे डिवाइड कर देते हैं तो यह बन जेगर dx minus x dy over y square equal 0 अब यह हमारे पास बन रही है यह बन गया यह बन गया अब इंटीरेट कर देंगे तो हमारे पास आजेगा ln x plus x over y equal c ठीक हो गया इस तरह भी कर सकते हैं इस तरह बना करते हैं तो इस तरह से भी कर सकते हैं जिस तरह हमने question number 14,13 किया है उस method से भी आप लोग कर से चोटा था इसलिए आप लोग को यह कर दिया है ठीक हो गया आगे मैं करते है question number 16 है इसे m कहेंगे इसे n कहेंगे partial m over partial y करेंगे तो हमार पास आएगा 3x plus 2y और जब हम partial n over partial x करेंगे तो 2x plus y आजेगा दोनों does not equal है तो हम इसे exact बनाने कोशिश करेंगे यह exact नहीं आया तो हम करेंगे partial m over partial y minus partial n over partial x over 10 यह हमार पास है 3x plus 2y minus इसके sign change करके लिख देंगे 2x minus y यानिके sign change करके लिख दिया over n हमार पास है x square plus x y यह आजेगा x इनको minus करेंगे y आजेगा इनमें से x को में लेके लिख देंगे x plus y यह से cancel हमार पास आगया 1 over x ठीक हो इसका integrating factor find करेंगे e की power में से लिखके e की power 1 over x dx तो यह आजेगा e की power ln x ln e1 हो गया तो हमार पास x आगया multiply by x equation 1 equation 1 को x से multiply करतेंगे multiply करने के बात हमार पास equation में देगी 3 x square y plus x y square dx plus x cube plus x square y dy equal 0 इसे करेंगे यह m वली है यह n वली है तो इसे हम करेंगे partial f over x एक से partial f over y f over x equal 3 x square y x y square ठीक हो गया इसे तरह partial f over partial y है हमार पास आगया x cube plus x square y ठीक होगे दोनों से जिसको मर्जी सौन कर लें इसी ले ले लेते हैं इंटेग्रेट कर लेते हैं यह आजेगा f into x,y integrate with respect to y होगा तो यह तो आजेगा x cube y यह बन जेगा y square x square y square over 2 g into x ठीक होगया इसे अब पार्शली दिफ्रेंशीट कर लेंगे इसे differentiate with respect to x partially करेंगे तो यह जेगा partial f over partial x 3 x square y 2 x y square over 2 g prime x partial f over partial x की value लिखेंगे वो हमार पास आई है 3 x square y plus x y square 3 x square y plus x y square plus g prime x यह दोनों cancel होगे 0 equal g prime x ठीक होगया integrate करेंगे तो 0 equal g of x आजगा इसे equation 2 किया किसे पुट कर देंगे put in equation 2 तो हमार पास equation 2 में put करनेक बाद equation बन जागी x q y plus x square y square over 2 plus 0 equal c यह हमारा solve की बागे करते है question number 17 है यह m की value है यह n की value है हम करेंगे partial m over partial y तो कर आएगा 3x square plus 2x plus 3y square यह n की value तो partial n over partial x करेंगे तो 2x आगे दोनों does not equal partial m over partial y does not equal partial n over partial x तो हम क्या करेंगे partial m over partial y minus partial n over partial x over n यह हमार पास आया है 3x square minus plus 2x plus 3y square minus इसका sign check करें minus 2x यह से cancel हो गया over n n हमार पास है x square plus y square उपर में इसे 3 कोमर ले लेंगे तो आजगा x square plus y square over cancel हो गया 3 equal आगया q of x के ठीक हो गया integrating factor निकालना है तो e की power में 3 dx तो आजगे e की power 3x ठीक हो गया e की power 3x आगया ठीक हो गया अब हमने क्या करने e की power 3x जो हमार पास आगी है हमने पूरी equation को e की power 3x से multiply करना है equation 1 को equation 1 multiply by e की power 3x तो बंजे की multiply होने के बाद 3 x square y e की power 3x plus 2 x y e की power 3x plus y cube e की power 3x dx x square e की power 3x plus y square e की power 3x ठीक हो गया अब हमने लिखेंगे हम इसको इसको इंटीग्रेट कर लेते हैं तो यह आजगा इंटीग्रेट करने के बाद इसको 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 इसके साथ y आ जागे तो इसको साथ y आजगे है तो इसको इसको साथ y मजूर नहीं है यह ओवर 3x y प्लस यह करेंगे तो y की power 3 e की power 3 x over 3 plus g of x आजएगा अब differentiate करेंगे with respect to x partially तो यह बनज़ेगा partial f over partial x यह बनज़ेगा इस पर product true लगेगा पहले x के करेंगे 2x e की पावर 3x y प्लस अब इस पर apply करेंगे तो 3x के e की पावर 3x y इसका करेंगे तो हमार पास आएगा 3 e की पावर 3 x y क्यूब ओवर 3 plus g prime x ठीक हो गया अब partial f और partial x के जगे उसकी value लिखेंगे जो दिए भी थी हमार पास 3 x के e की पावर 3 x plus 2 x y e की पावर 3 x plus y cube e की पावर 3 x आगे यही सारी 2 x e की पावर 3 x y plus 3 x के e की पावर 3 x y plus e की पावर 3 x y cube plus g prime x यह इससे cancel हो गया यह इससे जीरो इकुल g prime x आगया तो g इंटीग्रेट करेंगे तो आएगा g of x equal आजएगा 0 के इससे put into कर देंगे equation to g है sorry जिसमें g of x था यह है ठीक हो गया x के e की पावर x y y cube e की पावर 3 x over 3 plus e की पावर 3 x over 3 equal c ठीक हो गया यह सवाल होगी आब हम करते है question number 18 यह n की value है और यह m की partial n over partial y जब करेंगे तो हमारे पास आजएगा 1 partial sorry m partial n over partial x करेंगे तो हमारे पास आजएगा 2y तो दोनों does not equal है does not equal partial n over partial x अब हम करेंगे partial m partial y minus partial n over partial x over n यह हमारे पास है 1 minus यह हमारे पास 2y over n हमारे पास है 2xy minus e की power minus 2y यह does not equal ही रहेगा हमारे पास q of x ठीक होगे अब second मेला करके देखेंगे second मेला में करेंगे partial n over partial x minus partial m over partial y over m यह हमारे पास है 2y minus 1 over m हमारे पास है y तो यह आगे है equal q of x के ठीक हो गया अब हम integrating factor भी कालना है e की power में इसे लिखेंगे पहले इसे लिखेंगे इस तरह बिर simplify थोड़ा सकर लेते इसे यह बन जेगा 2y over y minus 1 over y मतलब 2 minus 1 over y ठीक हो गया e की power में लिखेंगे 2 dx minus 1 over y sorry y dy ठीक हो गया e की power 2y minus ln y ठीक हो गया 2y minus ln y बन गया हमारे पास इस फोर में आ गया अब इसे लाद लाद अगर लिखना चाहे तो 2y e की power minus ln y ऐसे भी लिख सकते हैं मतलब e की power 2y e की power ln y की power minus 1 यह हो जेगा 1 e की power 2y y की power minus 1 राजेगा इसे लिख सकते हैं e की power 2y over y equation 1 को इसे multiply करते हैं equation 1 multiply by e की power 2y y की power minus 1 तो यह जब हम करेंगे तो बन जेगा e की power 2y dx plus 2x e की power 2y minus 1 over y dy equal 0 बन जेगा ठीक हो गया अब हमारे पस यह बन गया अब हमने इसे क्या करना है partial f over partial x केहेंगे e की power 2y को इस तरह partial f over partial y केहेंगे इस वली value को मतलब 2x e की power 2y minus 1 over y को अब दोने में से जिस मर्जी side को अब लग solve कर सकते हैं हम इस side को solve कर लेते हैं integrate जब dx के respect to integration साथ में सिर्फ x आजएगा x e की power 2y plus g of y ठीक हो गया partially differentiate करेंगे differentiate with respect to y ठीक हो गया यह बन जएगा partial f over partial y x e की power 2y over sorry 2 plus g private y और यह partial f over partial y की value वा रपस क्या है 2x e की power 2y minus 1 over y यह दो लिख देंगे 2x e की power 2y minus 1 over y equal 2x e की power 2y plus g private y यह इसे cancel हो गया minus 1 over y equal g private y integrate करेंगे integrate करने बाद यह आजएगा minus ln y equal g of y ठीक हो गया इसे put कर देंगे equation 2 में put in equation 2 equation 2 कौन सी है हमार पास यह है question number 90 यह m की value यह n की value partial m over partial y करेंगे तो 0 आजएगा partial n over partial x करेंगे तो यह आजएगा e की power x quart y इसमें x है यह आजएगा अब हम करेंगे तो यह does not equal आजए partial m over partial y does not equal partial n over partial x exact बनाने की क्या करेंगे partial m over partial y minus partial n over partial x over n यह हमार पास 0 है minus 1 की power x quart y और n हमार पास क्या है इकी power x quart y plus 2y को सीकेंगे यह does not equal q of x आजएगा क्योंकर इसमें x और y दोनों variables मजूद हैं अब हम second way को use कर लेंगे partial n over partial x minus partial m over partial y over m करेंगे यह हमार पास है 1 की power x quart y minus 0 और m हमार पास है 1 की power x 1 की power x, 1 की power x कट गया तो हमार पास क्या आगया quart y ठीक हो गया, integrity factor काने के लिए हम 1 की power मी से लिखेंगे 1 की power quart y dy तो यह क्या आजएगा, 1 की power ln sin y यह 1 हो गया है तो आगया हमार पास sin y, equation 1 multiply by sin y ठीक हो गया, equation 1 को हम sin y से multiply करते हैंगे तो multiply करने के लिए हमार पास equation 1 क्या बन जाएगी e की power x sin y dx plus e की power x cos y plus 2y cosecant square y dy equal 0, इस तरह बन जाएगी equation 1 कुछ ही स्वाम की बन जाएगी क्या पर cosecant था ना, तो sin से multiply किया हमने तो cosecant, जो होता है हमार पास उसे sign करें तो sin, sorry, 1 ना रहेगा, sin से sign कर जाएगा, 2y ही रहेगा यह नहीं रहेगा, ठीक हो गया, ठीक हो गया अब यह हमार पास m है, और यह हमार पास n है, तो हम लिखेंगे partial f over partial x m वली value को e की power x sin y और partial f over partial y n वली value को लिखतें, जो हमार पास e की power x cos y plus 2y, ठीक हो गया, अब हमार पास 2 values बन रहेगा, तो दो यह बन जेगा, f of x, y, with respect to x integrate हो रहा है, तो क्या आजेगा, e की power x sin y plus t prime at y, अब partial यह friendship करेंगे, with respect to y, तो यह बन जेगा partial f over partial y with respect to y हो रहा है, तो sin y का derivative हमार पास होता है, वह आता है, sin y का derivative cos y तो मैं लिखेंगे e की power x cos y plus g prime at y, अब partial f over partial y के जगर इसकी value लिखेंगे e की power x cos y plus 2y equal, अब यही चीज़ लिखतेंगे e की power x cos y plus g prime at y यह से cancel होगे 2y equal आगे g prime at y, integrate करेंगे तो यह जगा 2y square over 2 g of y, मतलब y square आगे g of y, put कर देंगे equation 2 में equation 2 में, equation 2 में, इसकी जगा क्या लिख देगे हम y square, e की power x sin y plus y square equal c, question number 19 बे हो गया, अब हम करते है question number 20 है, यह हमार पास m की value है, यह n की value है, तो partial m over partial y करेंगे, तो यह y के respect से करेंगे तो यह हमार पास आजएगा, x plus 2, sin का derivative बाता है, cause y, ठीक हो गया, अब यह करेंगे partial n over partial x, तो यह आजएगा x का derivative बाता है, तो साथ में आजएगा cause y, दोनों मुख्लिफ है, partial m over partial y does not equal partial n over partial x, तो exact बिनाने के लिए हम क्या करेंगे, partial m over partial y minus partial n over partial x over n, यह हमार पास है, x cause y, यह इनकी से अंदर multiply करके लिख रही हूँ, plus 2 cause y minus cause y, ठीक हो गया, over n हमार पास क्या है, x cause y, 2 cause y में से cause y minus के तो cause y रहा गया, x cause y plus cause y over x cause y, तो यह में से cause y common ले लेंगे, तो हमार पास रहा गया, x plus 1 over x cause y, यह से cancel हो गया, आ गया, x plus 1 over x, दोनों को लाद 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 लिखेंगे, x over x plus 1 over x, तो यह हमार पास आ गया, 1 plus 1 over x, ठीक होगे, इसे derivative factor के लिए use करेंगे, e की power dx plus 1 over x dx, इसकी आ जाजेग, e की power x plus ln x, ln x आ गया, अब क्या करेंगे हम, e की power x, e की power ln x, यह हो गया 1, तो आजेगा e की power x, x, इसे multiply करनेगे equation 1 को equation 1 j है, equation 1 multiply by e की power x, x, जो e की power x, x से multiply करेंगे इसे, तो हमार पास आजेगा e की power x, x के sin y, plus 2 e की power x, x sin y, dx plus e की power x, x square, cos y, dy equal 0, ठीक हो गया, अब हम करेंगे partial f over partial x, जो है हमार पास यह value है, e की power x, x square, sin y, plus 2 e की power x, x sin y, अब partial f over partial y, जो है यह value है, हमार पास e की power x, x square, cos y, ठीक हो गया, अब हम इसको integrate कर लेंगे, तो आजेगा f into x, y, with respect to y integrate करेंगे, तो यह value ऐसी रहेंगे, cos y का derivative हमार पास, integration की आजेगी, sin y, बापकर यह ऐसी आजेगा, e की power x, x square, sin y, plus g of x, ठीक हो गया, अब partial differentiate करेंगे, with respect to x, यह जगा partial f over partial x, x के respect से कर रहे हैं, तो यह दून होंगे यह नहीं होगा, e की power x का e की power x से आता है, तो बाकी asities आजेगा, अब इसे करेंगे 2x हैगा, तो बाकी asities आजेगा, e की power x sin y, plus यह बंजेगा g' x, partial f over partial x की जगा, उसकी यह वली value लिखते हैंगे, e की power x, x square sin y, plus 2 e की power x, x sin y, अब यह वली value लिखते हैंगे, e की power x, x square sin y, plus 2 x e की power x, sin y, plus g' x, यह दो लो cancel होगे, 0 equal g' x, integrate करेंगे, तो आजएगा, 0 equal g of x, इस equation 2 में put करतेंगे, यह equation 2 है, g of x, 0 लिखते हैंगे, मतलब यही इसरफ आजएगी, put in equation 2, तो हमार पास आजएगा, e की power x, x square sin y equal c, यह भी solve होगे, यह हमारी exercise complete होगी, आगे next exercise, inshallah next lecture, करेंगे झाल झाल